Good morning students. Exercise 4.2 question number 5. The altitude of a rectangle is 7 centimeter less than its base. आधार से जो उसका लंब है वो सात सेंटीमीटर कम है। If the hypotenuse यानी कि उसका जो कर्ण है वो तेरह सेंटीमीटर है। Find the other two side, उसकी दूसरी दो भुजा फाइंड आउट करनी है। Let the base of right angle triangle x centimetre लिया, ये बेस है उसका, ये बेस ले लिया एक्स सेंटीमीटर। हाइट उससे सात सेंटीमीटर कम है, एक्स माइनस सात, और जो हाइपोटेनिज है जिसको हम कर्ण बोलते हैं, कर्ण तेरह सेंटीमीटर है, तो ये लंब हो गया एक्स घटा में सात सेंटीमीटर, कर्ण हो गया तेरह सेंटीमीटर। तो पाइथागोरस प्रमेय लगाएँगे इसमें हम, बाई पाइथागोरस प्रमेय या थ्योरम क्या होती है वो, कर्ण का स्क्वायर Hindi में लिखते हैं उसको, कर्ण का स्क्वायर इज इक्वल टू है आधार का स्क्वायर जमा में लंब का स्क्वायर। इसको बोलते हैं हाइपोटेनिस का स्क्वायर, बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। कर्ण कितना है तेरह, बेस कितना है एक्स का स्क्वायर और परपेंडिकुलर कितना है एक्स माइनस सात का स्क्वायर। ये हो गया तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, x square as it is जमा में ए माइनस बी का स्क्वायर खोलो, एक्स स्क्वायर प्लस उनचास माइनस के चौदह एक्स। सीधा करेंगे इसको, हमें ये लिखेंगे पहले एक्स और एक्स दो एक्स हो गए और जमा के उनचास घटा के चौदह एक्स, इसको भी इधर लेकर आएँगे तो ये हो गया माइनस के एक सौ उनहत्तर इज इक्वल टू जीरो। ये हो गया दो एक्स स्क्वायर माइनस के चौदह को पहले लिखेंगे, चौदह एक्स उनचास जमा के हैं और ये घटा के, तो घटा के बच के हमारे पास नौ में से नौ गए जीरो, छः में से चार गए दो, एक का एक, तो ये आ गया इसमें। अब इसमें दो कॉमन है तो दो से डिवाइड कर देंगे या दो कॉमन लेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस के सात एक्स माइनस के दो से भाग देंगे साठ। यहाँ पे दो मल्टीपल इस साइड में जाके ये डिवाइड हो जाएगा और जीरो हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स माइनस के साठ इज इक्वल टू जीरो। अब इसके फैक्टर बनाएँगे, हमें गुणा करा तो साठ प्लस माइनस करा तो सात, तो क्या बनेंगे एक्स स्क्वायर माइनस के बारह एक्स और प्लस के पाँच एक्स और घटा के साठ इज इक्वल टू जीरो। अब इसमें से x कॉमन लिया, x घटा के बारह, इसमें से पाँच कॉमन लिया, x घटा के बारह इज इक्वल टू है जीरो। अब इसमें दोनों दो सेम हो गए, ये और ये, तो x माइनस बारह को भी जीरो के बराबर रखेंगे और x जमा में पाँच को भी जीरो के बराबर, x is equal to a minus का हो गया किसी की भी जो लेंथ है वो माइनस में नहीं होती, तो एक्स इज इक्वल टू है ट्वेल्व। तो बेस कितना हो गया उसका बारह सेंटीमीटर। ऊपर देखो अब ये जो एक्स की वैल्यू आ गई ये बारह सेंटीमीटर है, बारह में से पाँच गई ये कितनी होगी, बारह में से सात गए पाँच सेंटीमीटर, ये तेरह सेंटीमीटर होगी। तो बेस हो गया इसका, बेस इज इक्वल टू है ट्वेल्व सेंटीमीटर, हाइट होगी इसकी, हाइट होगी यानी कि बारह घटा में सात तो पाँच सेंटीमीटर, हाइपोटेन्यूज उसने दे रखी है तेरह सेंटीमीटर। तो तीनों साइड इसकी ये होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें क्वेश्चन नंबर सिक्स है, cottage industries produce a certain number of poultry article in a day. एक फैक्ट्री है वो एक दिन में आर्टिकल बना रही है, कुछ सामान बना रही है। It was observe on a particular day the cost of production of each article was three more than twice the number of article. को है एक दिन में जितने वो आर्टिकल बना रही है उसका दुगना, उसका ट्वाइस द नंबर, उसका दुगना और तीन अधिक उस पर खर्च आ रहा है। यदि टोटल जो है, if the total cost of production on that day ninety, यदि एक दिन का जो खर्च है वो सारा नब्बे रुपये है, तो ये बताना हमने कि कॉस्ट ऑफ ईच आर्टिकल। देखो इसको कैसे करेंगे, इसमें हमने let the number of article produce one day, एक दिन में कितनी चीज बनाई उसने एक्स, और खर्चा कितना आया, उसने कहा कि इसका दुगना कर दो और इसमें तीन जोड़ दो, इतने रुपये उस पर खर्च आ गया। एक दिन में इतने आर्टिकल उसने बनाए, एक आर्टिकल पर इतना खर्च आ गया, टोटल खर्च कितना हो गया, इन दोनों की गुणा कर देंगे हम, एक्स टू एक्स प्लस के थ्री, दोनों का जो खर्च है वो दे रखा है इसने इसमें नब्बे रुपये। एक्स के अंदर गुणा कर दो, दो एक्स स्क्वेयर जमा के तीन एक्स, नब्बे इस साइड में लिया हो, माइनस के इज इक्वल टू जीरो। अब इसकी इसकी गुणा करेंगे हमें, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, कितना हो गया ये एक सौ अस्सी। अब प्लस माइनस करा तो तीन आवे और गुणा करा तो एक सौ अस्सी, तो इसके फैक्टर बनावांगे हमें दो एक्स स्क्वेयर और जमा के पंद्रह एक्स घटा के बारह एक्स घटा के नब्बे इज इक्वल टू जीरो, ये बनेंगे इसके। पंद्रह की और बारह ही गुणा कराएंगे तो एक सौ अस्सी आएगा और प्लस माइनस कराएंगे तो पंद्रह जमा के हैं, बारह घटा के तो जमा के तीन। अब इसमें से कॉमन लिया हमने दो एक्स, यहाँ बच गया एक्स जमा के, इसमें से दो नहीं आएगा भाई, दो यहाँ नहीं है तो यहाँ बच गया दो एक्स जमा के पंद्रह, और इसमें बच गए माइनस के बारह, यहाँ बच गया एक्स।
इसमें हमने यहाँ पर एक्स कॉमन लिया, टू टू बच गया, एक्स बच गया यहाँ पे। अब यहाँ पे सेम बचना चाहिए तो बारह से नब्बे डिवाइड नहीं होता तो यहाँ पे छः से डिवाइड होगा, ये छः कॉमन लेना हमने। छः दूनी बारह यानी कि दो एक्स, और ये भी माइनस का, ये भी माइनस का, तो प्लस के छः से इसको भाग दें, छः एकम छः, छः पंजे तीस is equal to zero. अब इसमें ये और ये दोनों सेम है, दो एक्स जमा में पंद्रह is equal to zero और एक्स घटा के छः बराबर है जीरो, तो एक्स बराबर है छः। ये हो गया दो एक्स बराबर है माइनस के पंद्रह, एक्स बराबर है माइनस के पंद्रह बटे दो। माइनस में कोई चीज़ हम बनाते नहीं तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, छः। तो ये उसमें कितनी आर्टिकल बनाता वो एक दिन में छः आर्टिकल बनाता। कॉस्ट कितनी होगी उसकी, कॉस्ट होगी, उसने कहा कि जो आर्टिकल हैं उसका दोगुना यानी कि दो एक्स जमा में तीन, एक्स की वैल्यू कितनी आएगी छः, छः रख दो अड़े, दो गुणा में छः जमा में तीन, बारह और तीन पंद्रह, यानी कि पंद्रह रुपये उसको ऊपर खर्च, एक आर्टिकल पर पंद्रह रुपये खर्च हो रहा है और आर्टिकल एक दिन में कितने बना रहा है वो छः। ये एक्सरसाइज आपकी कंप्लीट होगी। Thank you, have a nice day.